क्या आप जानते हो आपके छोटे छोटे आदोते एक बड़ा सफलाता के नजदिक ले जाते हैं जैसे आपके वोजन हांडिट केजी आप कम करना चाहते हो पर सुभे जोल्दी उड़ भी नहीं पाते हो तो रोज सोशते हो कैसे कम क्या जाए क्या करू तो सुनो आप सुभे चार से पाज बजे अलराम मत लगाओ क्यूकि जबी अलराम बासते हैं हम सोशते हैं थोड़ी देर और सो जाते हैं थोड़ी देर थोड़ी देर करते करते उटी नहीं पाते रात नौसे दस बाजे के बीज सो जाया करो देखना सुभे चार बाजे अपना आपने तूर जाएगी 20 मिनिट पैदल चलो उसके बाद 2-4 योगा करो शुरुआत में थोड़ा हाथ पर दर्ध होगा लेकिन रुख मत जाना कॉंटिन्यू जारी रखना दर्ध के उपर दर्ध देते रहना फिर देखना आदोथ हो जाएगा एक महेने के बाद मुझे कमेंट करके बताना क्यूंकि मैं खुद मॉर्निंग एक्सरसाइज करती हूँ इसलिए दाबे के साथ में बोल सकती हूँ और जो छत्रा छत्री मॉर्निंग में उट नहीं पाते हैं आप लोग भी नौ से दस बज़े के भी सोजाय करो फिर जल्दी उट जाना एक छोटे छोटे आदोते हमारे जिवन के बदला पला सकते हैं हमारे आदोते हमारे कंटल में हैं आपको तै करना है छोटे छोटे अच्छे आदोत के साथ दिन सुरुआत करना है या बुरे आदोते के साथ बुरे आदत मतलाब जैसे सुबे उटते ही मोबाइल देखना रात को सोने से पहले मोबाइल देखकर सोना है ये बहुती बुड़े आदत है, सुभे उठते ही दास मिनिट भगवान जी के बारे में सोचो, हे प्रोभू मैं आपको कभी भूलू नहीं, हार सुभे आपके बारे में में सोच साकू, आपकी किरिपा हमारे में बनाए राखना, फिर आप आपके छोटे छोटे करम में लग हमेशा याद राखना, आप आपके दिमाग को जैसे सोचाओगी, वैसे ही सोचेगी, बादा करो, आज से छोटे छोटे अच्छे आदत के साथ सुरुआत करोगे, और बड़े सफलाता हसील करोगे, धन्नवाद